ये आ, इससे कोई लेना देना नहीं लोगों को मंदिर से और लोगों के प्रोग्रेस से, भाईचारे से कोई लेना देना नहीं। ये तो माहौल बना रहे हैं कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ करेंगे और नाम हो जाएगा राम मंदिर का कि राम की वजह से वोट मिल गए हैं। राम के नाम से वोट नहीं मिलने वाले, वो तो ईवीएम की वजह से मिले।
ये मेरे हाथ में
आस्था की दास्ता में लोगों को फंसाना चाहते हैं क्योंकि ये उनके लिए व्यापार है, उनके लिए धंधा है। ये धंधेबाज लोग हैं, ये संप्रदाय है। हिंदुओं की आस्था मंदिरों पर नहीं टिकी हुई है। वो मंदिर के भरोसे बैठा हुआ नो, मंदिर के भरोसे वो पुजारी बैठा होगा या मंदिर के भरोसे वो लोग बैठे होंगे जो मंदिर से कमाई आती है और अपना घर चलाते हैं। बाकी देश मंदिरों के भरोसे नहीं है। लोकतंत्र के नाम पे शासन तंत्र और डकैत लोग या अधिनायकवादी मानसिकता देश पे हावी है और देश बोल रहा चिल्ला चिल्ला के बिना रिजर्व बैंक के नोट बंद कर सकते हो आप, तो लोगों के कहने पे आप बैलेट पेपर को लागू क्यों नहीं कर सकते? इस तरह की निरंकुशता, अधिनायकवाद देश के लिए अच्छा नहीं है।
24 के चुनाव से पहले ईवीएम सवालों के घेरे में है, कटघरे में है और कहा जा रहा है bjp ईवीएम के जरिए ही चुनाव जीतती है। तमाम ऐसे लोग हैं, वे लोग खुल के कहते हैं कि अगर नरेंद्र मोदी उनके सामने चुनाव लड़ें और चुनाव बैलेट पेपर से हो, वे नरेंद्र मोदी को चुनाव में पटखनी देने का काम करेंगे। ईवीएम कितना सेफ है, कितना अनसेफ है, मैं समझूंगा। मेरे साथ सुप्रीम कोर्ट के वकील BALRAJ MALIK हैं। सर, आप लोग क्यों लगता है कि ईवीएम सेफ नहीं है, अनसेफ है?
देखो, जिस तरह की ट्रांसपेरेंसी चाहिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन चाहिए, जिसकी गारंटी संविधान देता है और लोगों का अधिकार है ये, उसमें ईवीएम मशीन में जो धांधली हुई है, लोगों की शंका बढ़ी है, लोगों ने जो कंप्लेंट की है, उस कंप्लेंट का कोई सही जवाब, जवाबदेही इलेक्शन कमीशन की तरफ से आई नहीं। और उल्टा इलेक्शन कमीशन भी अपने आप में ये शो करना चाहता है, कभी कहता है समय ज़्यादा लग जाएगा बैलेट पेपर से इलेक्शन कराने में, कभी वो कहता है ये सही है, वरना पहले तो लोगों से मिलने से मना करता है। इस देश का कोई भी नागरिक, ये खाली पॉलिटिकल पार्टियों का काम थोड़ा है, ये देश की जनता का काम है, देश की जनता का अधिकार है, देश के वोटर का अधिकार है। इसमें पॉलिटिकल पार्टी भी एक माध्यम है, मगर ये थोड़ा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी मिलने जाएगी तभी इलेक्शन कमीशन मिलेगा। हर वोटर इलेक्शन कमीशन से मिल सकता है। एक आदमी भी बता सकता है कि गड़बड़ कहाँ हुई। एक न्यूटन ही तो था, सेब तो पहले भी गिरती थी, अभी भी ऊपर से नीचे गिरती है सेब, और न्यूटन ने उसको पहचान लिया, लोगों को बता दिया भाई ये क्यों गिरती है, ये क्यों गिरती है। इसलिए देश का कोई भी नागरिक, कोई भी विजिलेंट नागरिक, डेमोक्रेसी में किसी भी नागरिक को किसी भी वक्त देश हित की कोई भी बात कहने की, सुनने की या डिस्कस करने की पूरी आज़ादी है। और सरकार में और तंत्र में, लोकतंत्र में, किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी भी संस्था में, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो, उन लोगों के सामने जाने का हक है और उनकी ड्यूटी है, संवैधानिक पदों की भी और संवैधानिक संस्थाओं की ड्यूटी है इस देश के हर नागरिक की बात सुनने की और उसको लॉजिकल एंड तक उसका जवाब देने की, भाई गड़बड़ हुई कि नहीं हुई।
अच्छा, हम, मैं तुलना करता हूं अपने देश की और विदेश की।
जी।
अमेरिका ले लीजिए, अगर वहां पर सिस्टम में कोई गलती है, या गूगल ले लीजिए, गूगल में कोई गलती है, जो व्यक्ति गलती निकालता है उसकी तारीफ की जाती है, उसको पैसे दिए जाते हैं, सम्मान दिया जाता है, लेकिन हमारे देश में जो कोई गलती निकालता है उसके बदले उसको सजा दी जाती है, जेल भेजा जाता है, डिटेन किया जाता है।
बिल्कुल। हाँ, इसका मतलब यही तो है ना कि संविधान लागू नहीं है, लोकतंत्र के नाम पे शासन तंत्र और डकैत लोग या निरंकुश मानसिकता के लोग या अधिनायकवादी मानसिकता देश पे हावी है, जो कि गलत है, संविधान के खिलाफ है। अरे भाई, गड़बड़ बताने के लिए तो या तो बिना गड़बड़ बताए अपनी मन मर्जी से, किसी ने बताया था किसी ने नहीं, आज तक भी देश का प्राइम मिनिस्टर जवाब नहीं दे पाए देश के सामने। और कोर्ट में कहा कि रिजर्व बैंक की भी कोई सलाह नहीं ली गई थी, जब रात को 12 बजे से आधी रात से नोट बंद कर दिए थे बिना सलाह के। ये थोड़ा होता है लोकतंत्र में, ये तो राजशाही में चलता है, निरंकुश शासन में चलता है, जहाँ कोई आदमी डिक्टेटर हो वो काम ये कर सकता है, नहीं तो ये जवाबदेही है, कोई एक आदमी का काम नहीं है कि सारा ज्ञान यहाँ के इस देश के राष्ट्रपति या प्राइम मिनिस्टर के पास है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। राष्ट्रपति की एक पोस्ट हमारे देश में, प्रधानमंत्री की भी एक पोस्ट है, मंत्रालयों में भी कुछ पोस्टें हैं, सिस्टम है, और सिस्टम में कई बार इन्हीं सिस्टमों में अच्छे लोग पहुंच जाते, कई बार गलत लोग पहुंच जाते जिसकी मानसिकता सही नहीं है। बड़ी बात तो ये है कि सबको पूछना चाहिए और जवाबदेही होनी चाहिए कि भाई ये चीज़, ये सिस्टम क्यों अच्छा है, क्यों गलत है, इस पे श्वेत पत्र जारी करना चाहिए और सरकार को बताना चाहिए। और क्या है इसमें गड़बड़ के पूरे चांस है, दो परसेंट तो ये खुद ही कह रहा है इलेक्शन कमीशन, दो परसेंट के में कुछ चांसेस है इसमें गड़बड़ होने के। अरे दो परसेंट में तो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में बीस तीस हज़ार वोटों पे असर पड़ सकता है। इसका मतलब बीस तीस हज़ार करोगे तो कहोगे मशीन में गड़बड़ होती है, इतना तो हो सकता है। और ये लोगों को तो दो सौ वोट से, बीस वोट से, एक वोट से भी इलेक्शन हार जाता है। तो ये टोटली गड़बड़, गड़ अनफेयर है, टोटली अनफेयर है। और देश बोल रहा चिल्ला चिल्ला के, बिना रिजर्व बैंक के नोट बंद कर सकते हो आप, तो लोगों के कहने पे आप बैलेट पेपर को लागू क्यों नहीं कर सकते? सारे देश, अमेरिका या कोई भी अपने आप में टेक्नोक्रेट देश हैं जिसने सबने इसको साइड लाइन और खुडे लाइन कर दिया ईवीएम को। अरे यहाँ से बड़ी ईवीएम थी उनकी तो।
लेकिन सर, सर सवाल यह है कि आप लोग अभी भी पुलवामा पर अटके हुए हैं, ईवीएम पर अटके हुए हैं। नरेंद्र मोदी दो हज़ार सैंतालीस का सोच रहे हैं और कह रहे हैं कि भारत पूरी तरीके से विकसित देश बन जाएगा। और आप देख लीजिए अयोध्या में, उत्तर प्रदेश का एक जिला है, वहां पर जेएसआर के नारे लगाए जा रहे हैं।
अब देखिए, विकसित देश ऐसे होते हैं क्या कि भाई ढोंग में लोगों को घुसाओ, ढोंग के नाम पे तुम्हारा आस्था का मसला इंडिविजुअल है, उसमें सरकार को शामिल करना और प्राइम मिनिस्टर का इतने दिन तक उसी काम पे ध्यान देना, देश की चिंता ना करके, देश के में भाईचारे की चिंता करने के बजाय, शिक्षा की चिंता करने की बजाय, हॉस्पिटल की चिंता करने की बजाय, मणिपुर के महिलाओं को मान सम्मान ना देने की चिंता की जाए, जहाँ से आग आग चुराते हुए प्राइम मिनिस्टर आज जाने की हिम्मत आज तक नहीं कर पाया। जब दिल में खोट होता है तो आदमी सामना नहीं कर पाता, वहाँ नहीं जा पाए। किसानों के साथ क्या किया, क्या दुर्गति की कि उस देश के सिटीजन नहीं, जैसे किसी राजा की हुकूमत हो और वो लोगों को दिल्ली में भी घुसने से मना कर देता है और पुलिस के भरोसे डरा के बंदूकों के साय में लोगों को, किसानों को तेरह महीने ठंड में, बरसात में, हर तरह के मौसम में बिठाने मजबूर करता है। तो ये इसका मतलब लोकतंत्र नहीं, लोकतंत्र पे कब्जा हो गया देश में। और बीजेपी के अच्छे लोगों को भी, साफ सुथरे लोगों को भी, वर्करों को भी सामने आना पड़ेगा। इस तरह की निरंकुशता, अधिनायकवाद देश के लिए अच्छा नहीं है। जब जब देश में ये हिस्ट्री में लिखा जाएगा तो कम से कम वो सारी फौज, वो सारे लोग, मेंबर, इनके पार्टी के मेंबर, ये भी तो शामिल माने जाएँगे। इसलिए सबको बोलने की जरूरत है, संविधान के पक्ष में खड़े हो जाने की जरूरत है, बीजेपी के वर्करों को भी, बीजेपी के वोटरों को भी। और हमारा संविधान खुद कहता है भाई ये परंपराएँ, आस्था इंडिविजुअल का मामला है, ये देश का मामला नहीं है। और देश को चैप्टर चार हमारा संविधान का कहता है, देश के लोगों को शिक्षा के जरिए आस्थाओं से बाहर निकालना है, मूर्खताओं से बाहर निकालना है, ढोंग से बाहर निकालना है। इसीलिए तो इस देश में वो ऐसे जादू टोने वाला कानून भी बना हुआ है, वो तो अंग्रेजों के समय से बना हुआ है कि आप लोगों को ठीक कर देंगे, इसमें ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो ये सारी चीज़ों पर पाबंदी है, बल्कि क्राइम है वो।
लेकिन इसी देश में हमारे जब भाईजान नमाज पढ़ते हैं सड़कों पर, गिरफ्तार किया जाता है। जब भैया जी जेएसआर के नारे लगाते हैं, तारीफ की जाती है, स्वागत किया जाता है।
हम्म, देखो, सार्वजनिक स्थान पे आस्था का प्रदर्शन नहीं हो सकता, संविधान इसकी इजाज़त नहीं देता और ना देनी चाहिए किसी को भी। देश में एकता, भाईचारा और ये सब बनाना रखना, रखना है तो आस्थाओं को साइड लाइन रखना होगा। जिस तरह सती प्रथा एक कलंक था देश पे, वो बंद करना पड़ा। बाल विवाह एक कलंक था, वो बंद करना पड़ा। छुआछूत एक कलंक था देश पे, उसके लिए कानून बनाना पड़ा। इसी प्रकार ये प्राण प्रतिष्ठा भी एक कलंक है देश पे, ये आस्था नहीं है।
बहुत बड़ा बयान आप दे रहे हैं, विवादित बयान आपका है।
हाँ हाँ, यस यस, इसमें क्या विवाद है भाई? वो कलंक इसलिए है, ये हमारे उस पे नहीं नहीं, ये कोई गौरव नहीं है।
नहीं, कलंक कैसे है? देश का गौरव है सर, गौरव है।
गौरव है देश का सभी लोगों का बुद्धिमानी होने में, सच्चाई से रूबरू होने के लिए। अरे बिजली के तार में तो करंट आ जाता, पत्थर में तो वो भी करंट नहीं आता, प्राण काहे से चले जाएँगे। कोई आदमी अपनी आस्था है उस अपने पास रखे, उसका ढोंग देश में कैसे फैला सकते, उसका प्रचार प्रसार करने की भी इजाज़त नहीं है एज पर कॉन्स्टिट्यूशन। आप अगर कोई लोग कहें भाई ये गलत है, जब लोगों को अगर आस्था मानने का अधिकार है तो आस्था को नकारने का अधिकार भी लोगों को है। अगर लोगों को कोई चीज़ मानने का अधिकार है तो जब उसको समझ में आ जाए ये गलत है, ये रस्सी है सांप नहीं है, जैसे रस्सी का सांप समझ लेते हैं, मूर्खतावश, भ्रमवश, भयवश या भय और लालच आधार है आस्था का और कुछ नहीं है। समझदारी आस्था का आधार नहीं है। जो जो भय और लालच रहता है आदमी आस्था के चंगुल में फंसा रहता है। और इसमें बहुत कम परसेंटेज है, देश के बहुत थोड़ी सी परसेंटेज लोग ऐसे हैं जो आस्था की दास्ता में लोगों को फंसाना चाहते हैं, क्योंकि ये उनके लिए व्यापार है, उनके लिए धंधा है। ये धंधेबाज लोग हैं जो इस देश में अननेसेसरी बेहुदी परंपराओं को चला के जिंदा रखना चाहते हैं। धर्म की आड़ में ये धर्म नहीं है, ये संप्रदाय है। कुछ लोगों की आस्था हो सकती है और हिंदुओं की भी आस्था नहीं है। ये हिंदुओं की आस्था मंदिरों पर नहीं टिकी हुई है। कोई ये कहे कि भाई हिंदू की आस्था मंदिर पे, मंदिर के भरोसे हिंदू है, या हिंदू रिलीजन जो है वो मंदिर के भरोसे बैठा हुआ, नो, मंदिर के भरोसे वो पुजारी बैठा होगा या मंदिर के भरोसे वो लोग बैठे होंगे जो मंदिर से कमाई आती है और अपना घर चलाते हैं। बाकी देश मंदिरों के भरोसे नहीं है। हाँ, आस्था के चक्कर में चले जाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं वो आस्था के गुलाम है ये देश के लोग। तो मेजोरिटी हिंदू जो लोग हैं वो बिल्कुल दकियानुसी नहीं है और वो आस्था के डोंग में अब फंसने वाले नहीं हैं। और ये सब कुछ पता है, ये माहौल बनाया जा रहा है। ये इससे कोई लेना देना नहीं लोगों को मंदिर से और लोगों के प्रोग्रेस से, भाईचारे से कोई लेना देना नहीं। ये तो माहौल बना रहे हैं कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ करेंगे और नाम हो जाएगा राम मंदिर का कि राम की वजह से वोट मिल गए हैं। वोट मिलने नहीं ना राम के नाम से कोई वोट देगा लोगों को, ठीक है ना। राम के नाम से वोट नहीं मिलने वाले, ना पुलवामा से वोट मिले हैं, वो तो ईवीएम की वजह से मिले।
ये मेरे हाथ में मिट्टी है और मैंने इसको जो है कि फोड़ दिया।
जी। हाँ।
कहते हैं कि कड़कड़ में भगवान होते हैं, भगवान राम कड़कड़ में रहते हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी एक पत्थर की मूर्ति में जान डालने जा रहे हैं।
हाँ।
क्या उस मूर्ति में भगवान राम नहीं है?
हाँ। ऐसा है, जो अस्तित्व की व्यवस्था है, हर एटम, हर मॉलिक्यूल, हर पार्टिकल एटम का वो लगातार गति में है। वो लगातार गति में कब होता है? पंखा कब चलता है लगातार? जब उसको कहीं से बिजली मिलती है। इसीलिए पूरे अस्तित्व में एक एक छोटी से छोटी चीज भी एनर्जाइज है, क्योंकि जैसे रसगुल्ला रस के शरबत में पड़ा होता है तो रस उसके अंदर भी जाता है, तो रस की तरह से ये पूरा अस्तित्व खाली स्थान से ये एनर्जी का जो स्वरूप है उसमें डूबा हुआ है, घिरा हुआ है और भीगा हुआ है। जैसे रसगुल्ला टब के अंदर, रस के अंदर डूबा भी होता है, भीगा भी होता है और घिरा भी होता है। ये रसगुल्ले की तरह हर आइटम छोटी छोटी मिट्टी का कण हो चाहे कुछ भी हो, या हम सब हैं, पूरा कायनात है ये सारी की सारी, ये सब एनर्जाइज हैं। वो एनर्जाइज होने की वजह से सब क्रिया में है। और कहाँ से ये एनर्जी आ रही है? वो एनर्जी को कोई राम कहे या कुछ और कहे, कोई भी कुछ नाम दे दे, हम मिट्टी को कुछ भी नाम दे दें, ये जो चीज़ है वास्तविकता को तो हम बदल नहीं सकते।
बिल्कुल।
सूरज को, धरती को नाम कुछ भी दे दें, ये वास्तविकता को हम बदल नहीं सकते। हमें वास्तविकता को फॉलो करना है, आस्तिकता नास्तिकता के ढोंग से बाहर आना पड़ेगा। ये आस्तिकता नास्तिकता कुछ नहीं है, ये ढोंगी लोगों का काम है। आस्तिकता नास्तिकता शब्द भी बेईमान नहीं, बड़े शब्द हैं। असली शब्द है वास्तविकता। या तो आप वास्तविकता को मानते हैं या आप वास्तविकता को नहीं मानते हैं। जैसे आपने अभी मुझे मिट्टी दिखाई, आपने कहा ये मिट्टी, मैं इमीडिएट मैंने भी एग्री कर लिया ये मिट्टी है, ये है वास्तविकता। और मैं कहूँ ना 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 ये तो कुछ नहीं, मुझे तो ये गोबर दिख रहा है, हवा दिख रही है, पानी है, ये तो वो मेरी मूर्खता है, वो मेरी अननेसेसरी आस्था है, आस्था की दास्ता है कि मैं किसी वास्तविकता को कुछ और बोल रहा हूँ।
गोबर दिख रहा है कुछ और तो, तो सवाल ये है, सवाल है सर कि आप लोग बैठेंगे कब चुप? ईवीएम को बंद करा करके ही मानेंगे आप लोग या बीच में छोड़ देंगे?
हाँ।
क्योंकि चुनाव आयोग क्लियर है, चुनाव आयोग कह रहा है 24 का चुनाव ईवीएम से ही होगा,
ना ना देखो बात सुनो, ईवीएम तो इस देश से जाएगी, कितने दिन में जाएगी ये मैं भविष्यवक्ता नहीं बता नहीं सकता, मगर ईवीएम देश से जाएगी। देश का एक एक नागरिक, देश का एक एक वोटर इस बात को समझ गया है कि ईवीएम में गड़बड़ होती है और देश का कोई भी नागरिक ईवीएम में गड़बड़ नहीं चाहता, इलेक्शन में गड़बड़ नहीं चाहता। सब अच्छे लोग हैं देश के, चंद लोग हैं जिनको बेनिफिट होता है ठगी ठोरी मारने से या एक पर्टिकुलर सरकार रहने से जिसको गलत बेनिफिट हो रहे हैं। उसके अलावा पूरा देश हमेशा उसी चीज़ को पसंद करता है जिसमें सबका भला हो, सर्वहित हो।
जिसमें सबका भला हो, देश की जनता और सब लोग उससे भरोसा करते हैं। लेकिन जो ईवीएम है, जनता पूछ रही, जनता कह रही है कि ईवीएम एक बेईमान मशीन है और ईवीएम बंद कब होगा? उस सवाल के जवाब में BALRAJ MALIK कहते हैं कि ईवीएम तो बंद होकर के रहेगा, थोड़ा वक्त भले लग सकता है, लेकिन जब तक ईवीएम को ये लोग बंद नहीं करा लेते तब तक हार नहीं मानेंगे, तब तक घर नहीं बैठने वाले हैं। आप लोग हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में पूरी बातचीत को लेकर के जरूर बताइएगा। कैमरा पर्सन ASHISH के साथ मैं NAVEEN KUMAR NANDAN, National Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।